Hey guys, welcome back to the channel Education and Sarkari Documents. Education and Sarkari Documents channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो आधार सेंटर के लिए हम क्वेश्चन आंसर की सीरीज आप लोग के लिए हिंदी में हम स्टार्ट कर चुके हैं। तो एक चैप्टर हो चुका है, आज दूसरा चैप्टर हम करने वाले हैं। चाहे आप ऑपरेटर का एग्जाम दे रहे हैं या Supervisor का, दोनों में क्वेश्चन पेपर सेम होता है। जितने मार्क्स आप लेते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको ऑपरेटर Supervisor का सर्टिफिकेट दिया जाता है। तो फर्स्ट चैप्टर UIDAI और Aadhaar का परिचय हम कर चुके हैं। आज का जो हमारा चैप्टर होगा वो है चैप्टर नंबर सेकंड, और सेकंड है रजिस्ट्रार, दाखिला एजेंसियों और नामांकन स्टाफ। तो कोशिश करूंगी कि पूरा चैप्टर हम इस वीडियो में इसको कर पाएं। तो इसके क्वेश्चंस मैं देख लेती हूँ कितने हैं लगभग। देखिए सेकंड चैप्टर में क्वेश्चंस काफी हैं। तो सेकंड चैप्टर की मैं बात करूँ तो 95 के अराउंड इसमें क्वेश्चंस हैं। तो 50 इसमें कर लेते हैं हम और 50 नेक्स्ट वाले में हम करेंगे, क्योंकि ज्यादा क्वेश्चन करवाऊंगे तो सब आपके सर के ऊपर से जाएगा। तो शुरू करते हैं। इससे पहले आप लोग को अपडेट दे दूं, अगर आप इन वीडियो के अपडेट्स चाहते हैं हर रोज आपको मिल जाए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जैसे वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल पाए। और इसके साथ ही आप ये पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल है। आधार सेंटर एग्जाम के नाम से एक अलग से प्लेलिस्ट है जहां पर आप इंग्लिश की वीडियोस भी चेक आउट कर सकते हैं, वो हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। तो शुरू करते हैं Chapter 2 अध्याय 2 रजिस्ट्रार, दाखिला एजेंसियों और नामांकन स्टाफ के बारे में। पहला क्वेश्चन कहता है, पर्यवेक्षक को निम्नलिखित में से कौन सा बैकअप, सिंक और डेटा भेजने के लिए सुनिश्चित करना चाहिए? तो यहाँ पर आंसर दिया गया है बी, बी ऑप्शन है 1 3 5। मैं सीधा ऑप्शंस आपको बताने वाली हूँ। तो फर्स्ट है, बाह्य बारडिस पर दिन में 2 बार नामांकन डाटा का बैकअप लेना चाहिए, ये जरूरी है। और हर 10 दिनों में कम से कम एक बार नामांकन स्टेशनों को सिंक करना चाहिए, सिंक्रोनाइज जो हम बोलते हैं वो करना चाहिए। और गूगल क्लाउड पर भी सभी डाटा को सुरक्षित करना चाहिए। तो आपका बी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन रजिस्ट्रार के रूप में नियुक्ति के लिए पात्र संस्थाएं हैं? पात्र संस्थाएं कौन कौन से रजिस्ट्रार के रूप में नियुक्ति के लिए? राज्य या संघ राज्य क्षेत्रों, सरकारों, केंद्रीय मंत्रालयों, विभागों और उनके अधीन एजेंसियां, केंद्र या राज्य सरकारों की सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियां भी आती हैं इसमें, और सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों और नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी सहित विनियमित संस्थाएं, तो सभी आती हैं। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है कि प्राधिकरण द्वारा निर्दिष्ट प्रक्रिया के अनुसार डैश आयु और डैश आयु प्राप्त करने के बाद प्राधिकरण को बच्चों की बायोमेट्रिक जानकारी अपडेट की जानी चाहिए, जो कि बच्चों के लिए एक अनिवार्य आवश्यकता है। कब कर दी जानी चाहिए? तो अगर बच्चा 5 साल से कम का है तो उसके लिए बायोमेट्रिक नहीं है जरूरी। जैसे ही बच्चा 5 साल से ऊपर होता है तो बायोमेट्रिक जरूरी है। तो 5 से 15 आयु के लिए यहाँ पर आ जाएगा। तो 5 ऑप्शन हमें सी में दिखाई दे रहा है, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 4, सत्यापनकर्ता कौन होता है?
सत्यापनकर्ता वो व्यक्ति जो निवासी द्वारा प्रस्तुत दस्तावेज, नामांकन, अपडेट फॉर्म की पुष्टि करता है, वेरीफाई जो करता है, जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने दिए हैं उनकी, तो वो होता है सत्यापनकर्ता, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर फाइव, अधिनियम के तहत प्राधिकरण की स्थापना से पहले प्राधिकरण द्वारा सूचीबद्ध नामांकन एजेंसियों को अधिनियम के तहत प्राधिकरण द्वारा डैश के रूप में सूचीबद्ध किया गया माना जाएगा। किसके रूप में? नामांकन एजेंसियों के रूप में। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक सीईएलसी यानी कि जो चाइल्ड एनरोलमेंट के लिए सेंटर होता है उस ऑपरेटर की प्रमुख जिम्मेदारियां क्या होती हैं? उसका होता है केवल नामांकन और अद्यतन करना, ठीक है, सिर्फ एनरोलमेंट और अपडेट करना, बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर सेवन, प्राधिकरण एक एक प्रदान करेगा डैश जिसका उपयोग कर रजिस्ट्रार सीआईडीआर के लिए एक पैनल में दाखिला एजेंसी पर बोर्ड कर सकते हैं। क्या करेगा पैनल? पैनल करेगा विशिष्ट सत्यापन कोड, एक कोड आप करोगे जिसके जरिए जो दाखिला एजेंसी पर बोर्ड कर सकते हैं, तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से किसमें सत्यापनकर्ता सत्यापन के लिए मना कर सकते हैं? किसके लिए मना कर सकते हैं? अगर उसे पता है कि दस्तावेज में विवरण बदल दिए गए हैं, यानी कि जो डॉक्यूमेंट्स दिए हैं वो ओरिजिनल नहीं है, कुछ ना कुछ उसमें चेंजेस हुआ है। और सेकंड कब? यदि प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी प्रस्तुत की जाए तो, क्योंकि ओरिजिनल चाहिए होता है, तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर नाइन, परिवार के मुखिया आधारित सत्यापन के मामले में नामांकन या अद्यतन फॉर्म में परिवार के मुखिया का विवरण सत्यापित करना अनिवार्य नहीं है। ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि अगर आप इंट्रोड्यूसर बेस्ड यानी कि हेड ऑफ फैमिली के बेस पे अगर आप वेरीफाई कर रहे हैं तो उस केस में जो आपका वेरीफाई है वो जरूरी है करना, कि परिवार का जो मुखिया है उसके अकॉर्डिंग आपको करना जरूरी है। तो चलिए next question, question number ten, नामांकन या अद्यतन प्रक्रिया के दौरान ऑपरेटर को निम्न में से क्या सुनिश्चित करना चाहिए? तो क्या सुनिश्चित करना चाहिए? नामांकन या अद्यतन पत्र को डाउनलोड कर दे, अपलोड कर देना चाहिए, समर्थित दस्तावेज और हस्ताक्षर स्लिप अपलोड कर देनी चाहिए, सभी दस्तावेज नामांकन के बाद निवासी को वापस कर देना चाहिए। तो डी ऑप्शन, नामांकन और अद्यतन पत्र को आप अपलोड भी करोगे, यानी कि एनरोलमेंट फॉर्म या अपडेट फॉर्म, उस फॉर्म को भी आप करोगे, उसके सभी डॉक्यूमेंट्स और हस्ताक्षर स्लिप को भी आप अपलोड करोगे, और सभी दस्तावेज जो हैं वो नामांकन के बाद जो भी डॉक्यूमेंट्स थे किसी बंदे के, तो उसको भी आप क्या कर दोगे, वापस दे दोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, नामांकन प्रक्रिया से संबंधित किसी भी कार्य के निर्वहन या जानकारी अपडेट करने के लिए समय समय पर प्राधिकरण द्वारा अन्य सेवा प्रदाताओं को नियुक्त या संलग्न किया जा सकता है। किसको किया जा सकता है? निवासी को, रेजिडेंट, ठीक है, डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कहता है? ऑपरेटर को निवासी का मोबाइल नंबर अनिवार्य रूप से लेना चाहिए, उसे पंजीकरण प्रारूप में दर्ज करना चाहिए। तो ये अनिवार्य रूप से लेना चाहिए, यहाँ पर इसका ऑप्शन है ना बी होगा, लेकिन यहाँ पर ए दिया हुआ है।
क्योंकि अनिवार्य रूप से जरूरी नहीं है, लेकिन हाँ उसको मांग लेना चाहिए क्योंकि पंजीकरण प्रारूप में दर्ज करने के लिए, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए है। इसीलिए निम्नलिखित मानदंडों में से किस व्यक्ति को एक पर्यवेक्षक की भूमिका के लिए योग्य होने के लिए अर्हता प्राप्त करनी चाहिए? किसके लिए करनी चाहिए? आपका वन टू थ्री फोर यानी कि अठारह और उससे उम्र ऊपर होनी चाहिए, ठीक है। हाँ, अगर आप पर्यवेक्षक बनना चाहते हो तो कम से कम प्लस टू पास होनी चाहिए, आपके पास आधार नंबर होना चाहिए और एक परीक्षण और प्रमाणन एजेंसी से पर्यवेक्षक प्रमाण पत्र प्राप्त किया होना चाहिए। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, नामांकन डेटा में दर्ज की गई किसी भी त्रुटि के मामले में निम्न में से क्या किया जाना चाहिए? अगर कोई भी गलती हो जाती है तो क्या किया जाना चाहिए? निवासी को सूचित करना चाहिए और सुधार समय सीमा के भीतर जो है नामांकन केंद्र में आ जाए और वो गलती सुधार लेनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति या संस्था एक रजिस्ट्रार बनने के लिए योग्य है? कौन सा व्यक्ति या संस्था एक रजिस्ट्रार के लिए योग्य है? कौन बन सकता है? ऑप्शन नंबर बी, कोई भी केंद्रीय सरकार के अंतर्गत कोई भी संस्था है, मंत्रालय है, राज्य सरकार है, वो बन सकते हैं। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह है कि प्राधिकरण नामांकन एजेंसी कोड उपलब्ध कराएगा जिसके प्रयोग से रजिस्ट्रार सूचीबद्ध नामांकन एजेंसी को डैश के लिए ऑनबोर्ड कर सकता है। किसके लिए? सीआईडीआर के लिए। सत्रहवां है, निम्न में से कौन सा परिचयकर्ता की तरफ से एक अस्वीकार्य करता है? अस्वीकार्य कर्ता कौन सा है? अपने पिता का प्रतिरूपण करने के लिए निवासी की मदद करना, तो ये अस्वीकार्य है। अठारहवां है कि पांच साल से कम उम्र के बच्चों के अलावा नामांकन से गुजरने वाले सभी व्यक्तियों के निम्न में से कौन सी जनसांख्यिकीय जानकारी एकत्रित की जाएगी? अगर बच्चा पांच साल से कम है उसको छोड़ के बाकियों की कौन कौन सी जानकारी होनी चाहिए? डेमोग्राफिक्स, नाम है, जन्म, लिंग, जन्म तिथि, आवासीय, ये सब होना चाहिए। तो सी ऑप्शन आपका। उन्नीसवां क्वेश्चन कहता है परिचयकर्ता को एक निवासी के नामांकन का समर्थन करने के लिए आधार क्लाइंट पर अपना बायोमेट्रिक उपलब्ध कराना चाहिए। करवाना चाहिए, बिल्कुल ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर बीस क्या कहता है, सुकुमार राजपाल ने आपसे आधार के लिए नामांकन करने के लिए संपर्क किया और आपको मिलता है कि उसके जो ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट है, स्नातक प्रमाण पत्र हैं, वो पीओआई के रूप में प्रस्तुत किया, उसने प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी दिया है। सुकुमार राजपाल है और जबकि बिजली का बिल जो है वो पीओए के रूप में दिया है, जिसमें उसका नाम क्या है, राज सुकुमार पाल है। तो इस मामले में जो आप आधार पंजीकरण करोगे उसका कौन सा नाम दर्ज करोगे? उसका नाम आप दर्ज करोगे जो निवासी ने घोषित किया, जो उसने फॉर्म में भरा है, क्योंकि दोनों ही नाम सेम है, बस नाम आगे पीछे हो गया डॉक्यूमेंट्स में। एक में सुकुमार राजपाल है, एक में राज सुकुमार पाल है। तो जो भी रेजिडेंट ने फॉर्म में फिल किया है आप उसको ही मानोगे उसका असली नाम। हालांकि अगर नाम बिल्कुल चेंज होता, जैसे राज सुकुमार पाल है या राज सुकुमार चंद्र होता तो वो बिल्कुल अलग हो जाता नाम, तो उस केस में आप उसके आधार कार्ड के लिए मना कर देते, दोनों ही डॉक्यूमेंट सेम होने चाहिए थे। लेकिन यहाँ पे दोनों नाम सेम है, बस इधर उधर है, first name last name middle name में, तो उसके लिए आप जो आधार में फॉर्म में भरा गया है वही नंबर आप जो है मानोगे। इक्कीसवां क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित सॉफ्टवेयर में से कौन सा मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी को अद्यतन करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? अपडेट करने के लिए कौन से मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी को इस्तेमाल किया जाएगा? अद्यतन क्लाइंट लाइट, ठीक है, ए ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। बाईसवां क्वेश्चन है निम्न में से आधार क्लाइंट सॉफ्टवेयर में एक सी एल सी ऑपरेटर जोड़ने के लिए क्या किया जाता है? तो ऑपरेटर के बायोमेट्रिक्स लिए जाते हैं, सी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, इनमें से किसी रजिस्ट्रार द्वारा नहीं किया जाना चाहिए। रजिस्ट्रार को क्या नहीं करना चाहिए वो आपको बताना है। तो क्या नहीं करना चाहिए? आधार नामांकन अपडेट के अलावा किसी अन्य किसी भी प्रयोजन के प्रयोजन के लिए नामांकन के दौरान एकत्रित की गई जानकारी का उपयोग नहीं करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 24, प्राधिकरण द्वारा रजिस्ट्रार नियुक्त किए जाएंगे डैश के माध्यम से देश भर के निवासियों के नामांकन और अद्यतन के लिए, और वह उन संस्थाओं को शामिल कर सकते हैं जो अपने कार्यक्रमों के कार्यान्वयन के सामान्य पाठ्यक्रम में निवासियों के साथ बातचीत करते हैं। तो ऑप्शन कौन सा आएगा? समझौता ज्ञापन या समझौता, ऑप्शन बी। पच्चीसवां क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित प्रमाण पत्र में से कौन सा एक सीएलसी ऑपरेटर ने प्राप्त किया है या होना चाहिए? चाइल्ड एनरोलमेंट जो सेंटर उसके पास क्या होना चाहिए? उसके पास सीएलसी ऑपरेटर सर्टिफिकेट होना चाहिए। जैसे कि आप नॉर्मल आधार कार्ड करते हो तो आपके पास भी ऑपरेटर या सुपरवाइजर होना चाहिए, तो इसी तरीके से चाइल्ड एनरोलमेंट के पास सीएलसी के पास ऑपरेटर सर्टिफिकेट होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कहता है? एक पर्यवेक्षक नामांकन केंद्र पर कार्यों की निगरानी और लेखा परीक्षा करता है, तो लेखा परीक्षा प्रतिक्रिया पूरी टीम की मदद कैसे करती है? तो नामांकन के संचालन और डाटा की गुणवत्ता के सुधार क्षेत्रों की पहचान करके। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर आएगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन, दिन के अंत में पर्यवेक्षक को ऑपरेटर को उसके द्वारा बनाई नामांकन पैकेट की समीक्षा करने की अनुमति देनी चाहिए, गलत। तो जो नामांकन पैकेट है उसकी समीक्षा किसी को नहीं देनी चाहिए पर्यवेक्षक को। अट्ठाईसवां है, रजिस्ट्रारों को एजेंसियों को तीसरे पक्ष को नामांकित करके उप अनुबंध नामांकन कार्यों की अनुमति है, तो ये भी नहीं है, बी ऑप्शन आपका यहाँ पर आ जाएगा। 29 रजिस्ट्रार नामांकन के दौरान एकत्रित की गई जानकारी का उपयोग नहीं करेगा अन्य किसी भी प्रयोजन के लिए डैश पर जानकारी अपलोड करने के अलावा। अगर कोई भी नामांकन के लिए आपके पास डिटेल्स आती हैं तो आप उसका सिर्फ और सिर्फ क्या इस्तेमाल करोगे, आप उसको CITI पर अपलोड करोगे आधार बनने के लिए, उसके अलावा आप कोई भी इस्तेमाल उसका नहीं करोगे। तीसरा क्वेश्चन कहता है रजिस्ट्रार क्षेत्र स्तर के क्रियान्वयन निगरानी और लेखा परीक्षा के लिए उत्तरदायी होगा। कौन उत्तरदायी होगा? बिल्कुल होगा रजिस्ट्रार, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट है।
इकतीसवां, जब परिवार के नामांकन करवा रहे हो तो परिवार के मुखिया को हमेशा परिवार के सदस्य के साथ जाना चाहिए। तो ये जब परिवार के नामांकन अगर आप करवा रहे हैं हेड ऑफ फैमिली के तौर पर, तो परिवार के मुखिया को साथ जाना चाहिए, क्योंकि उसका फिर क्या लिया जाता है, बायोमेट्रिक लिया जाता है। अगर आप नॉर्मल करवा रहे हो, आपकी जो एज है वो बायोमेट्रिक आप करवा सकते हो अपना, तो कोई जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप हेड ऑफ फैमिली के तहत करवा रहे हो तो आपको करना चाहिए। पीओआई के निवासी, पीओआई के लिए निवासी के नाम डैश युक्त एक दस्तावेज की आवश्यकता है। किसकी आवश्यकता है? पीओआई के लिए, जहां पर फोटो और आपका नाम हो। पीए पर्यवेक्षक के रूप में उसकी उस या उसके भूमिका शुरू करने से पहले निम्न में से क्या एक व्यक्ति को प्राप्त करना चाहिए? तो क्या करना चाहिए एक व्यक्ति को प्राप्त, उसको क्या करना चाहिए? ऑप्शन सी, स्थानीय भाषा कीबोर्ड और साथ में नियंत्रण सहज होना चाहिए, यानी कि आपको जो लोकल लैंग्वेज है, आपको जो रीजनल लैंग्वेज है वो आए। निम्न में से कौन परिवार के मुखिया या परिवार के सदस्यों के बीच स्थापित करने के लिए किया जाना चाहिए? क्या किया जाना चाहिए? पीओआर दस्तावेज जो है, प्रूफ ऑफ रेजिडेंट जो है वो सत्यापित करना चाहिए। अगर कोई परिवार के मुखिया के अकॉर्डिंग करवा रहा है और परिवार के सदस्य एक ही फैमिली है तो एड्रेस सेम होगा, तो आप क्या करोगे? पीओआर दस्तावेज वेरीफाई करोगे, रेजिडेंट प्रूफ या एड्रेस प्रूफ को। पर्यवेक्षक यह सुनिश्चित करे कि नामांकन केंद्र के कर्मचारी निर्धारित शुल्क के अलावा कोई भी अतिरिक्त पैसे के लिए ना कहे। बिल्कुल सही है, जो निर्धारित शुल्क है वही होना चाहिए, उसके अलावा नहीं होना चाहिए। 36, परिवार के मुखिया आधारित नामांकन के मामले में संबंधों के विवरण का उल्लेख करना आवश्यक नहीं है। नहीं है, संबंधों का जरूरी नहीं है कि क्या संबंध है, वो कहीं नहीं लिखा होता है। रजिस्ट्रार एजेंसी को डैश में नामांकित करके नामांकन कार्यों के उप अनुबंध की अनुमति नहीं देंगे। किसकी नहीं देंगे? तीसरे पक्ष की। ऑप्शन सी। अधिनियम के तहत किए जा सकने वाले कार्यों के प्रति पूर्वाग्रह के बिना किसी भी सेवा प्रदाता या अन्य व्यक्ति द्वारा किसी भी विनियमन प्रक्रिया, मानक दिशा निर्देशक या आदेश का उल्लंघन, इस तरह के सेवा प्रदाताओं की गतिविधियों का डैश हो सकता है। क्या हो सकता है? अगर आप कोई भी वो करते हैं तो तत्काल निलंबन हो सकता है, यानी कि टर्मिनेट किए जा सकते हैं आप, अगर आप किसी भी नियम का आदेश का उल्लंघन करते हैं। 39 कहता है प्राधिकरण डैश उपलब्ध करेगा जिसका उपयोग कर रजिस्ट्रार एक सूचीबद्ध नामांकन एजेंसी को सीआईडीआर में भेज सकता है। क्या करेगा? नामांकन एजेंसी कोड, डी ऑप्शन। चालीसवां क्वेश्चन, प्राधिकरण डैश के माध्यम से नामांकन एजेंसियों को सूचीबद्ध करेगा। किसको? ओपन रैफ प्रक्रिया से। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट है। 41 है, प्राधिकरण डैश के नामांकन गतिविधियों की निगरानी करेगा। रजिस्ट्रार की भी, एजेंसियों को ऑपरेटर को नामांकित करने के भी, नामांकन के साथ जुड़े पर्यवेक्षक की भी, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट है। बयालीसवां है कि रजिस्ट्रार की मूल जिम्मेदारी क्या है। रजिस्ट्रार की मूल जिम्मेदारी क्या है? जो भी ऑप्शन दिए गए हैं वो सारे के सारे करेक्ट हैं।
ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट है, ए बी सी सभी करेक्ट है। यदि नामांकनकर्ता द्वारा प्रस्तुत दो दस्तावेज परिणाम प्रमाण में एक ही नाम में भिन्नता है तो आप इस मामले में क्या करेंगे? आप इस नाम में पीओए दस्तावेज के दर्ज को दर्ज करेंगे, जो प्रूफ ऑफ एड्रेस में दिया गया वो नाम आप लेंगे। 44 एजेंसियों के आवेदनों का मूल्यांकन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जिम्मेदार है और योग्य एजेंसियों को नामांकन एजेंसियों यानी कि ईए के रूप में सूचीबद्ध करता है? तो कौन करता है? रजिस्ट्रार और यूआईडीएआई। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। 45 है, सत्यापनकर्ता को सुनिश्चित करना चाहिए कि पीओए दस्तावेज में अंकित नाम पीओआई दस्तावेज में अंकित नाम के साथ मेल खाता है। आपको क्या वेरीफाई करना है कि पीओए और पीओआर यानी कि आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ दोनों में ही नाम सेम हो, तो बिल्कुल सही है ये। परिवार के मुखिया आधारित नामांकन के मामले में परिवार के मुखिया के आधार नंबर को उसकी आधार पत्र के निमित्त सत्यापित किया जाना चाहिए। बिल्कुल हेड ऑफ फैमिली है तो आपका आधार और जो बायोमेट्रिक है वो होते हैं। आंगनबाड़ी आशा कार्यकर्ताओं के मामले में जो एक सीएलसी ऑपरेटर बनना चाहते हैं उनकी न्यूनतम योग्यता क्या होनी चाहिए? कम से कम 10वीं पास हो आप तो आप चाइल्ड एनरोलमेंट सेंटर ओपन कर सकते हैं। प्राधिकरण एक एक प्रक्रिया के माध्यम से दाखिला एजेंसियों को सूचीबद्ध करेगा। किसके माध्यम से? पैनल के अनुरोध, पैनल के लिए अनुरोध की प्रक्रिया से। 49 बच्चे के नामांकन के समय निम्न में से क्या अनिवार्य है कि माता पिता का आधार नंबर जरूरी हो, क्योंकि बच्चे के जो 5 साल से कम होगा उसके बायोमेट्रिक होगा नहीं, तो उस टाइम पे माता पिता का आधार नंबर जरूरी है। तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। लास्ट क्वेश्चन आज की इस वीडियो का, डैश को प्राधिकरण द्वारा नियुक्त या संलग्न किया जा सकता है निवासी नामांकन प्रक्रिया से संबंधित समय समय पर किसी भी कार्य के निर्वहन और अपडेट करने के लिए। तो यहाँ पे क्या आएगा? अन्य सेवा प्रदाता को। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर करेक्ट है। तो इसी के साथ हमारे Chapter 2 के 50 क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। ये वीडियो इंग्लिश में भी अवेलेबल है चैनल पर, जो कि आप आधार कार्ड प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, आधार कार्ड टेस्ट में। तो वो लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इसके अलावा अगर आपके मन में इस आधार सेंटर को लेकर कोई भी क्वेश्चन है तो वो क्वेश्चंस भी आप जो है वो दिखा सकते हैं, वो आप क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप इन पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से। तो thank you so much, bye bye, take care. फिर मिलते हैं नई लेक्चर में।